Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग black body radiation में ये जानेंगे quantum mechanics की शुरुआत कहाँ से हुई थी, कैसे rayleigh jeans law और wien's law फेल हुआ और हमारा quantum mechanics डेवलप हुआ। इससे पिछले वीडियो में हम लोगों ने black body radiation के basics के बारे में समझा था। यहाँ पे शॉर्ट में समझ लेते हैं ताकि ये आपको अच्छे से समझ में आए। जब हम किसी ब्लैक बॉडी को हीट करते हैं, जब हम किसी ब्लैक बॉडी को हीट करते हैं तो ये क्या एमिट करता है, रेडिएशन एमिट करता है, जिसको आप लाइट भी कह सकते हैं। अब यहाँ पे हम अलग-अलग टेम्परेचर पे इसको हीट कर सकते हैं। अलग-अलग टेम्परेचर पे हीट करने से क्या होगा, अलग-अलग तरह की रेडिएशन इस ब्लैक बॉडी से निकलेगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप इसमें देखिए, यहाँ पे वेवलेंथ है इस तरीके से और यहाँ पे energy density है। अगर मान लेते हैं हम 3500 केल्विन का टेम्परेचर से इस ब्लैक बॉडी को हीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देखिए 400 से 700 नैनोमीटर पे हमारा क्या होता है, विजिबल लाइट होता है, यानी यहाँ से हम देख सकते हैं। अगर हम 3500 केल्विन पे हीट कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से कर्व मिल रहा है हमें, इस तरीके से कर्व मिल रहा है energy density का। तो यहाँ पे आप देखिए मैक्सिमम आपको क-, किस, किस पे मिल रहा है, किस वेवलेंथ पे मिल रहा है, सात ह-, सात सौ से ज़्यादा पे, 700 नैनोमीटर से ज़्यादा वेवलेंथ पे आपको मैक्सिमम पीक मिल रहा है। यानी ये जो, अ, रेडिएशन है ये हमें दिखाई ही नहीं देगा, क्योंकि हम 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर को ही देख सकते हैं। यानी अगर आप कम टेम्परेचर देंगे तो ऐसी रेडिएशन एमिट होगी जिसको आप देख नहीं सकते हैं। लेकिन जैसे ही हम टेम्परेचर को और बढ़ाएँगे तो यहाँ पे आप देखिए कर्व थोड़ा सा इधर शिफ्ट हो गया है, कर्व इधर शिफ्ट हो गया 4000 केल्विन पे और यहाँ पे लगभग 700 नैनोमीटर के आसपास आ रहा है, तो आपको हल्का रेडिश कलर दिखाई देगा। ठीक उसी तरीके से और कलर आप इंक्रीज करेंगे तो ये थोड़ा सा और शिफ्ट हो जाएगा, यानी ऑरेंज आपको दिखाई देगा, ऑरेंज। और शिफ्ट करेंगे तो येलो, फिर और शिफ्ट करेंगे तो मतलब और टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो और शिफ्ट होगा तो आपको ग्रीन दिखाई देगा। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो वेवलेंथ क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। वेवलेंथ डिक्रीज हो रहा है मतलब फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है, और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही मतलब क्या इंक्रीज हो रही है, एनर्जी। मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है, एनर्जी बढ़ती है, फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, वेवलेंथ घटता है। टेम्परेचर बढ़ाने से देखिए ये टेम्परेचर बढ़ा दिए, वेवलेंथ घट गया। क्लियर है? तो आपको समझ में आया वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, इसको आप ध्यान से समझिए। अब ये energy distribution आया था, इसी को हमने वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ कहा था, कहा था lambda into T, lambda max into T ये होता है बी कांस्टेंट के, या फिर आप कह सकते हैं lambda M is equal to B by T, यानी ये एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो क्या हो रहा है, लेमडा घट रहा है। ये हमने जाना था वीन डिस्प्लेसमेंट लॉ से। अब देखिए ये जो हमारा energy density का आया है, इसको हम लोग देखेंगे कि भाई इस, इस वेवलेंथ में इसका energy distribution कितना है। एक छोटे से वेवलेंथ रीजन में, ये तो बहुत बड़ा रीजन हो गया यहाँ इतने बड़े रीजन में, लेकिन हम लोग क्या करेंगे छोटे से वेवलेंथ रीजन में देखेंगे lambda to lambda plus D lambda में इसका क्या है रेंज, इस रेंज में क्या है इसकी energy density, इस रेंज में हम देखना चाहते हैं lambda to lambda plus D lambda में। तो इसी के हिसाब से दो लॉज आए हमारे, rayleigh jeans law और wien's law, जो कि बताते थे कि भाई शॉर्ट वेवलेंथ रेंज में कितना हमारा energy density होगा। इसी को हम लोग यहाँ पे समझने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं, ये कर्व आप समझ चुके हैं rayleigh jeans law. तो rayleigh jeans law ने एनर्जी एमिटेड जो black body per unit volume, per unit volume से जो भी energy density emit होती है उसका इन्होंने फार्मूला दिया, जो कि range lambda to lambda plus d lambda लिया, यानी शॉर्ट वेवलेंथ रेंज में लिया। शॉर्ट वेवलेंथ का मतलब ये नहीं कि यहाँ पे शॉर्ट, शॉर्ट मतलब एक छोटा सा रेंज। तो यहाँ पे इनका जो energy density का फॉर्मूला आया है वो U lambda d lambda is equal to eight pi K T lambda to the power four d lambda, ये फार्मूला आया है। मैं फार्मूले को एक्सप्लेन करूंगा, डेरिवेशन को नहीं इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, इसको आप समझिए। यहाँ पे के जो है वो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू ये इस तरीके से होती है। लेमडा आपको मालूम है वेवलेंथ होता है, ये आपका energy density है। तो ये energy density इन्होंने एक्सप्लेन किया, लेकिन इनका जो लॉ था वो फेल हो गया था। किस लिए फेल हुआ था इसी को समझने वाले हैं। ये अच्छा, ये पाया गया कि इनका जो energy distribution है वो केवल लॉन्गर वेवलेंथ में ही सेटिस्फाई हो रहा है। पहले आप फॉर्मूले से समझिए कि लॉन्गर वेवलेंथ में क्यों सेटिस्फाई हो रहा है। जैसे जैसे आप यहाँ पे वेवलेंथ की वैल्यू को बढ़ाएंगे वैसे वैसे क्या होगा, ये डिक्रीज होगा, यानी कि ये सेटिस्फाई हो रहा है। लेकिन वेवलेंथ आप जीरो की तरफ करेंगे तो ये इंक्रीज होगा, यानी इनफाइनाइट हो जाएगा। और इनफाइनाइट एनर्जी तो हमें नहीं मिल रही है। आप कर्व में देखिए कहाँ पे इनफाइनाइट हो रहा है energy distribution, कहीं पे नहीं हो रहा है। तो इसीलिए यहाँ पे ये शॉर्ट वेवलेंथ में फेल हो जाता है। शॉर्ट वेवलेंथ में ये फेल हो जाता है क्योंकि अगर हम लेमडा को जीरो की तरफ अप्रोच करते हैं, लेमडा को अगर हम जीरो की तरफ अप्रोच करते हैं तो ये क्या हो जाता है, इनफाइनाइट हो जाता है। और हमारा जो कर्व आया है एक्सपेरिमेंट से वो इनफाइनाइट नहीं है, वो इनफाइनाइट नहीं है। तो यहाँ पे ये शॉर्ट वेवलेंथ में फेल हो जाता है, लॉन्ग वेवलेंथ में आसानी से ये ब्लैक बॉडी के स्पेक्ट्रम को बताता है। यहाँ पे आप लोग देखिए, ये देखिए, ये, ये यहाँ पे rayleigh jeans law, ये देखिए लॉन्ग वेवलेंथ में आसानी से ये बता रहा है, ये rayleigh jeans law, long wavelength मतलब 700 से ज़्यादा यहाँ पे आसानी से बता रहा है। जैसे जैसे हम धीरे धीरे इस तरफ आ रहे हैं शॉर्ट वेवलेंथ पे, तो ये देखिए इनफाइनाइट की तरफ बढ़ जा रहा है। ये किसकी तरफ बढ़ जा रहा है, इनफाइनाइट की तरफ। फॉर्मूले से भी हो रहा है कि भाई जैसे जैसे जीरो की तरफ टेंड करेंगे वैसे वैसे एनर्जी हमारी इनफाइनाइट हो जाए, लेकिन हमारा जो एक्सपेरिमेंट है उसमें इनफाइनाइट नहीं हो रहा है। कर्व हमारा, जैसे हम ब्लैक बॉडी का एक्सपेरिमेंट करते हैं उससे जो कर्व प्लॉट करते हैं उसमें इनफाइनाइट नहीं हो रहा। तो यहाँ पे हमारा rayleigh jeans law फेल होता है एट शॉर्ट वेवलेंथ। लॉन्ग पे तो ये एक्सप्लेन कर रहा है, शॉर्ट पे फेल हो रहा है। फर्दर ये पाया गया कि rayleigh jeans law जो था वो प्रेडिक्ट करता है कि ब्लैक बॉडी जो है इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है शॉर्ट वेवलेंथ रीजन में, so that no energy is evolution for longer wavelength region. और ये भी हमारा rayleigh jeans law predict करता है कि जैसे जैसे शॉर्ट वेवलेंथ पे हम आ रहे हैं, ये देखिए लॉन्ग वेवलेंथ है, जैसे जैसे शॉर्ट वेवलेंथ पे आ रहे हैं इनफाइनाइट या enormous amount of energy emit कर रहा है। देखिए यहाँ पे देखिए इनफाइनाइट की तरफ टेंड कर रहा है, और जबकि इनफाइनाइट एनर्जी एमिट ही नहीं कर सकता है, इनफाइनाइट एनर्जी एमिट ही नहीं कर सकता, law of conservation of energy के खिलाफ है, कैसे इनफाइनाइट एनर्जी एमिट करेगा। तो यहाँ पे ये फेल हो जाता है, so that no energy is available for longer wavelength.
अब यहाँ पे but black body radiate mostly in visible and infrared region, जो हमारा ब्लैक बॉडी है वो मोस्टली इंफ्रारेड और विजिबल रीजन में एमिट करता है। इंफ्रारेड और विजिबल कहाँ होता है, 400 से 700 के बीच में हमारा विजिबल होता है, और 700 से ज़्यादा हमारा क्या हो जाएगा, इंफ्रारेड हो जाएगा थोड़ा बहुत, और अल्ट्रावायलेट यहाँ होता है 400 से थोड़ा सा नीचे, 700 से थोड़ा ज़्यादा इंफ्रारेड होता है। लेकिन हम लोग जानते हैं कि ब्लैक बॉडी जो visible, this description between the result and theoretical prediction was known as ultraviolet catastrophe. अब अल्ट्रावायलेट कैटास्ट्रोफी को समझ लीजिए। यहाँ पे क्या हो रहा है कि rayleigh jeans law बता रहा है कि भाई हमारा जो अल्ट्रावायलेट रीजन में है, जैसे 400 से थोड़ा नीचे इस रीजन में है, जो इनफाइनाइट अमाउंट ऑफ एनर्जी को क्या कर रहा है, एमिट कर रहा है ब्लैक बॉडी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए इसको कहा गया कि अल्ट्रावायलेट कैटास्ट्रोफी। तो यहाँ पे rayleigh jeans law आपने समझा कि क्यों फेल हुआ है, ये लॉन्गर वेवलेंथ में एक्सप्लेन करता है, शॉर्टर वेवलेंथ में नहीं एक्सप्लेन करता है। अब हम लोग समझ लेते हैं wien's law कि wien's law क्यों फेल होता है। यहाँ पे wien's law का भी कर्व आप देख सकते हैं, wien's law क्यों फेल होता है इसको जानते हैं। अब यहाँ पे देखिए wien's law का फार्मूला कुछ इस तरह से, ये भी energy density को एक्सप्लेन करता है लेमडा से लेमडा प्लस डी लेमडा के बीच में। यहाँ पे इसका U lambda D lambda is equal to C one एक कांस्टेंट है, lambda divide by lambda to the power five E to the power minus C two lambda T D lambda. ये फार्मूला है वीन distribution law का, या C one C two constant है, टी एब्सोल्यूट टेम्परेचर है। wien's law भी energy distribution को एक्सप्लेन करता है, लेकिन ये शॉर्टर वेवलेंथ पे, ये लॉन्गर वेवलेंथ में अच्छे से नहीं एक्सप्लेन कर पाता है। एक्सप्लेन तो करता है लेकिन एक्सपेरिमेंट से मैच नहीं करता है। यहाँ पे ये इनफाइनाइट नहीं हो रहा, देखिए यहाँ पे ये एक्सप्लेन करेगा लेकिन एक्सपेरिमेंट से नहीं मैच करेगा, तो इसको याद रखिएगा। यहाँ पे energy emitted by the black body tends to zero at very high temperature, ये भी एक गलती है wien's law की कि ये बताता है कि जो एनर्जी एमिट कर रहा है ब्लैक बॉडी वो जीरो की तरफ टेंड कर जाएगा वेरी हाई टेम्परेचर पे। जैसे जैसे आप टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे, बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे, वो एनर्जी जो होगा वो जीरो की तरफ टेंड कर जाएगा। लेकिन यहाँ पे कंट्राडिक्शन है एक्सपेरिमेंट रिजल्ट से कि आप देख सकते हैं एक्सपेरिमेंट में कैसा हो रहा है, कुछ इस तरीके से हो रहा है, जबकि आपका wien's law में कुछ इस तरीके से हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए इस फॉर्मूले से अगर हम समझे कि wien's law कैसे फेल होता है, तो यहाँ पे आप देखिए for small value of lambda, जैसे जैसे लेमडा की वैल्यू स्मॉल आप लेंगे तो एक्सपोनेंशियल कंपोनेंट जो होगा वो हमारा लार्ज रहेगा। यहाँ पे डिनोमिनेटर में है तो ये लार्ज रहेगा, तो ये कंट्रीब्यूट ज़्यादा करेगा, और lambda to the power minus five come contribute करेगा इसको अगर ऊपर ले जाएँ तो। तो इससे हमें पता चलता है कि U lambda D lambda grow as lambda decreases, हमारा एनर्जी इंक्रीज होगा जैसे जैसे लेमडा क्या होगा, डिक्रीज होगा एट शॉर्टर वेवलेंथ। तो इसीलिए शॉर्टर वेवलेंथ पे एक्सप्लेन करता है, लेकिन जैसे लेमडा इंक्रीज करता है तो हमारा एक्सपोनेंशियल फैक्टर जो होता है वो बहुत छोटा हो जाता है लेमडा को बढ़ाने से। तो क्या होता है इस केस में एनर्जी जो होता है वो रिड्यूस होता है लेमडा इंक्रीज है। ये wien's law अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये पक्का ब्लैक बॉडी को अच्छे से एक्सप्लेन करता है, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट से मैच नहीं करता है। ये एक्सप्लेन तो करता है लेकिन एक्सपेरिमेंट से मैच नहीं करता है। तो इसीलिए rayleigh jeans law और wien's law फेल हो जाता है और हमें एक नया लॉ की ज़रूरत पड़ती है, जिसको प्लैंक ने इसको इम्प्रूव किया। प्लैंक ने कुछ फार्मूले में चेंजेस किए और ब्लैक बॉडी को अच्छे से एक्सप्लेन किया, ब्लैक बॉडी के स्पेक्ट्रम को अच्छे से एक्सप्लेन किया। planck's का लॉ बहुत ही सिंपल है, इन्होंने Quantum Mechanics का यूज़ किया। Quantum Mechanics यहीं से डेवलप होना स्टार्ट हुआ। अब देखिए rayleigh jeans law और wien's law फेल होने का रीज़न क्या है कि rayleigh jeans law और wien's law किसका यूज़ करते थे, क्लासिकल मैकेनिक्स में, क्लासिकल मैकेनिक्स का। ये लोग यूज़ करते थे इक्वी पार्टीशन थ्योरम का। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे समझिए, जैसे ये ब्लैक बॉडी है तो ब्लैक बॉडी भी रेडिएशन को एमिट कर रही है, ठीक है, जब टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। ब्लैक बॉडी किससे मिलके बनी होगी, वो भी एटम या मॉलिक्यूल से मिलके बनी होगी, कोई भी चीज़ एटम या मॉलिक्यूल से मिलके बनी होगी। तो इन्होंने माना कि जो एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं वो कंटिन्यूअस अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करते हैं, कंटिन्यूअस एनर्जी को रिलीज़ करते हैं। लेकिन प्लैंक ने क्या किया, प्लैंक ने बताया कि जैसे हमारा ये एक एटम है तो एटम जो होता है वो डिस्क्रीट अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करता है, यानी कि क्वांटम एनर्जी को रिलीज़ करता है। मतलब क्या है इसका, देखिए जैसे मान लीजिए हमने इसको एनर्जी दिया, एटम को एनर्जी मतलब टेम्परेचर दिया तो हीट हुआ, तो क्या होता है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है वो हायर एनर्जी में पहुंच गया यहाँ पे। अब ये हायर एनर्जी में पहुंच गया तो अनस्टेबल होता है, फिर ये लोअर एनर्जी में आएगा और एक फिक्स अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करके आएगा, यानी डिस्क्रीट अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करके आएगा इस तरीके से। अगर ये और हायर में गया है तो इस तरीके से इसमें भी आ सकता है और इसमें भी आ सकता है, इन दोनों के बीच में नहीं जाएगा, यानी डिस्क्रीट, डिस्क्रीट ही रहेगा, या तो इसमें आएगा या तो इसमें आएगा या तो इसमें आएगा। डिस्क्रीट अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करता है। जबकि ये जो rayleigh jeans है ये क्या मानते हैं, कंटिन्यूअस, मतलब यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। लेकिन होता क्या है एक्चुअल में कि ये डिस्क्रीट अमाउंट में एनर्जी को रिलीज़ करता है। आप लोग भी जानते हैं कि एटम में जब इलेक्ट्रॉन जंप करता है तो वो उतने ही फोटॉन को रिलीज़ करता है जितने फोटॉन को एमिट किया। इसीलिए तो आपका violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red ये सब कलर होता है। तो यहाँ पे माना गया कि फोटॉन होता है यानी पैकेट ऑफ लाइट होता है, पैकेट ऑफ लाइट यानी क्वांटा, क्वांटा मतलब बहुत छोटा क्वांटा, तो यहीं से Quantum Mechanics का डेवलप डेवलपमेंट होना स्टार्ट हुआ, Quantum Mechanics यहीं से शुरुआत हुआ। rayleigh jeans law और हमारा wien's law फेल हुआ था, इसीलिए प्लैंक ने फार्मूला दिया। प्लैंक के बाद में इसको आइंस्टाइन ने और एक्सप्लेन किया। प्लैंक ने तो जस्ट केवल एक्सपेरिमेंट को मैच करने के लिए फार्मूला दिया, लेकिन बाद में Quantum Mechanics को और ज़्यादा एक्सप्लेन किया अल्बर्ट आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देके। तो यहाँ पे इसको आप समझिए, प्लैंक radiation law क्या है कि जब भी रेडिएशन एमिट या एब्जॉर्ब होता है ब्लैक बॉडी का, मैटर और radiation take place only in discrete step, discrete step में ही होता है, मतलब एक फिक्स अमाउंट में। जैसे मान लेते हैं कि 1.5 एनर्जी एमिट करेगा तो 2.3 एनर्जी, इसके बीच में एनर्जी को नहीं एमिट कर सकता है। 1.5 करेगा या तो 2.3 ही करेगा या फिर 3.5 करेगा, ऐसे अमाउंट में एनर्जी को एमिट करेगा या एब्जॉर्ब करेगा। एमिशन और absorption of radiation take place only in integral step, integral step में ही होगा। एक फार्मूला भी इन्होंने दिया, E is equal to N H nu. H यहाँ पे प्लैंक कांस्टेंट है, nu frequency of the light है। यहाँ पे ये फार्मूला दिया, यहाँ पे एन की वैल्यू 1 2 3 होगा, 1.5 नहीं ले सकते, 2.5 नहीं ले सकते। एनर्जी की वैल्यू की मैं यहाँ पे बात, एन की वैल्यू की बात कर रहा हूँ, तो इंटीग्रल मल्टीपल होगा।
तो यहाँ पे प्लैंक radiation law जो है, अगर उसके हिसाब से अगर आप energy distribution कैलकुलेट करें, energy density distribution, तो ये फार्मूला प्लैंक ने दिया। प्लैंक ने ये फार्मूला हमें दिया। प्लैंक radiation law जो था वो एक्सपेरिमेंट से पूरी तरीके से मैच करता था, इसीलिए प्लैंक radiation law को कंसीडर किया गया है, क्योंकि ये डिस्क्रीट स्टेप में हमें एनर्जी के बारे में बताता था और एक्सपेरिमेंट से ये मैच कर गया है। अब planck's law को आप रिड्यूस कर सकते हैं rayleigh जीन्स और wien's law में। लॉन्गर वेवलेंथ और शॉर्टर वेवलेंथ में अगर आप देखें तो rayleigh jeans law और wien's law में आप रिड्यूस कर सकते हैं। कैसे करेंगे इसको भी समझ लेते हैं। ये planck's law आपका हो गया। अब यहाँ पे हमने, हमें देखना है कि planck's law जो है वीन distribution law और इन शॉर्टर वेवलेंथ रीजन और rayleigh Jeans law longer wavelength region की तरह बिहेव करता है, यानी दोनों को सेटिस्फाई करता है planck's law। तो इसको जल्दी से समझते हैं। Planck radiation law is given by equation 3। ये हमारा इक्वेशन 3 है, ये planck's law है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम शॉर्टर वेवलेंथ की बात करें तो e to the power H C by lambda K T ये लार्ज हो जाएगा। अगर हम शॉर्ट वेवलेंथ की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, लार्ज हो जाएगा। That means e to the power S C lambda K T one के कंपेरिजन में बहुत ग्रेटर हो जाएगा। शॉर्टर वेवलेंथ में ये 1 के कंपेरिजन में बहुत ग्रेटर हो जाएगा। तो e to the power S C lambda K T minus one जो है उसको हम approximately e to the power S C lambda K T लिख सकते हैं। तो ठीक, ठीक इसी तरीके से हमारा formula U lambda D lambda eight pi S C lambda to the power five जो होगा, वहाँ पे इन, इनके जगह पे हम शॉर्टर वेवलेंथ में केवल और केवल ये लिख सकते हैं फॉर शॉर्टर वेवलेंथ। तो इसको ऊपर ले जाएंगे, यहाँ पे देखिए इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा डी लेमडा। तो आप देखिए ये किसका फार्मूला मिल गया, Planck radiation law shorter wavelength में। शॉर्टर वेवलेंथ में अगर आप देखें तो ये हमें wien's law ही मिल गया। wien's law जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था, देखिए यहाँ पे बस सी वन इसको मान लिया गया कांस्टेंट को, यहाँ पे सी टू मान लिया गया कांस्टेंट को, बस। तो इस तरीके से हम लोग wien's law ला सकते हैं शॉर्टर वेवलेंथ को अगर हम planck's law को देखें तो। लॉन्गर वेवलेंथ की अगर हम बात करें तो लॉन्गर वेवलेंथ को जानने से पहले आप एक्सपोनेंशियल का वो जानते हैं क्या, एक्सपेंशन। एक्सपोनेंशियल एक्स का एक्सपेंशन होता है one plus x plus x square by two factorial plus x cube by three factorial, ये एक्सपेंशन होता है। अगर यहाँ पे एक्स को अगर हम स्मॉल रखें तो क्या होगा, हाइयर पावर टर्म जो होगा वो नेग्लेक्ट हो जाएगा। एक्स स्मॉल होगा तो उसका स्क्वायर और ज़्यादा स्मॉल, क्यूब और ज़्यादा स्मॉल, तो e to the power x is equal to क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स। अब यहाँ पे e to the power x के यहाँ पे हमने क्या लिया था, S C by lambda K T. ये देखिए एक्स के यहाँ पे क्या है, S C by lambda K T. तो लॉन्गर वेवलेंथ में क्या होगा, लेमडा लार्ज होगा। लॉन्गर वेवलेंथ अगर हम करेंगे तो लेमडा क्या होगा, लार्ज होगा लॉन्गर वेवलेंथ के। अब लेमडा लार्ज होगा तो एक्स क्या होगा, स्मॉल होगा, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है, तो एक्स क्या होगा, स्मॉल होगा। तो अब आगे इसको समझ लेते हैं, बहुत आसान है, इसमें कोई ज़्यादा टफ बात नहीं है। तो planck's law reduce हो जाएगा, कैसे रिड्यूस हो जाएगा, U lambda D lambda eight pi H C. यहाँ पे मैं आपको इस यहाँ पे दिखाता हूँ, देखिए ये हमारा e to the power S C lambda K T को हम क्या लिख सकते हैं, वन प्लस एक्स है तो one plus S C by lambda K T. अब यहाँ पे इसको इधर भेज दीजिए तो e to the power S C lambda K T minus one is equal to S C lambda K T हो जाएगा। planck's law reduce हो जाएगा हमारा U lambda D lambda is equal to eight pi H C lambda to the power five. ये तो हमने ऐसे ही लिख दिया एज सच। और यहाँ पे इसके जगह पे हम क्या लिख देंगे, e to the power S C lambda K T minus one के यहाँ पे S C lambda K T लिख सकते हैं यहाँ से।
into d lambda. तो ये हमारा किस में रिड्यूस हो गया, rayleigh jeans law में रिड्यूस हो गया। इसको ऊपर भेज दीजिए, S C S C cancel हो जाएगा, तो ये rayleigh jeans law में रिड्यूस हो गया है। तो यहाँ पे हमने लॉन्गर वेवलेंथ और शॉर्टर वेवलेंथ के लिए रिड्यूस कर दिया है rayleigh jeans law और wien's law में। आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। आने वाली वीडियोस में हम लोग इसका डेरिवेशन भी करेंगे। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.